कोश्चन दिया है एक परिक्षा में 22 चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का उसत 45 है पहले 10 चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का उसत 45 है और अंतिम 11 चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का उसत 45 है ग्यारवें चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का उसत 45 तो इनका योग निकाल लेंगे पैंटायस में गुणा कर देंगे बाइस का तो इनका योग वोजाएगा नौसून अबभे पहले दस छात्रों दौट अउसत अंक 55 है तो इनके अंगों का योग निकाल लेंगे पच्छपन में गुणा कर देंगे 10 का तो इनके अंकों का योग हो जाएगा 550 और अंतिम 11 चात्रों दारा प्राप्त अंकों का उसर 40 है इनके अंकों का योग निकाल लेंगे 40 में गुड़ा कर देंगे 11 का तो इनके अंकों का योग हो जाएगा 440 कुल 22 चात्र है और यहाँ पर 10 और 11 21 चात्र हुए तो 11 चात्र दौरा प्राप्त अंकों का योग निकाल लेंगे 22 चात्रों के अंकों का योग है 990 माइनस 10 चात्रों के अंकों का योग है 550 प्लस 11 चात्रों के अंकों का योग है 440 यह हो जाएगा 990 माइनस यहां हो जाएगा 990 तो 11 चात्रों दौरा प्राप्त अंक हो जाएगा 0 option is का right answer हो नेक्ट कोश्चन दिखेंगे अंतिम 5 संख्याओं का उसत 40 है अंतिम 5 संख्याओं का उसत दिया है 40 तो अंतिम 5 संख्याओं का योग निकाल लेंगे इनका योग हो जाएगा 200 और पहली 4 संख्याओं का उसत दिया है 44 पहली 4 संख्याओं का उसत है 44 44 में गुणा कर देंगे 4 का तो पहली 4 संख्याओं का योग हो जाएगा 176 कुल 12 संख्याओं है और यहाँ पर 9 संख्याओं है 3 संख्याओं सेस हैं 3 संख्याओं का योग निकाल लेंगे 12 संख्याओं का योग है 504 माइनस 5 संख्याओं का योग है 200 प्लस 4 संख्याओं का योग है 176 यह हो जाएगा 504-386 तो तीन संख्याओं का योग हो जाएगा 128 माल लेंगे वो तीन संख्या है पाँचवी संख्या, छटवी संख्या और साथवी संख्या और इन संख्याओं का योग दिया है 128 छटी संख्या पाँचवी संख्या से 6 कम है और सातवी संख्या से 5 कम है माल लेंगे 6 संख्या x है और ये पाचवी संख्या से 6 कम है तो पाचवी संख्या हो जाएगे x प्लस 6 और सातवी संख्या हो जाएगे x प्लस 5 और इनका योग है 128 तो इन संख्याओं का भी योग कर लेंगे x plus 6 plus x plus x plus 5 equal 128 3x equal हो जाएगा 128 minus 11 3x equal हो जाएगा 117 3 से divide कर देंगे 117 को तो x equal हो जाएगा 39 यहां से x की value आ जाएगी 39 यानि 6वी संख्या हो जाएगी 39 5वी और 7वी संख्याओं का औसत निकालना है 5वी और 7वी संख्याओं का औसत निकालना है plus 7वी संख्याओं x plus 5 2 संख्याओं है तो बटे में 2 हो जाएगा x equal रखेंगे 39 39 plus 6 करेंगे यह हो जाएगा 45 plus 39 plus 5 करेंगे 44 upon 2 89 upon 2 2 से divide कर देंगे 89 को तो 5वी और 7वी संख्याओं का औसत हो जाएगा 44.5 option A इसका right answer होगा next question दिखेंगे question है पी और उसके तीन दोस्तों का औसत भार 55 किलोग्राम है यदि पी अपने तीन दोस्तों के औसत भार से 4 किलोग्राम अधिक है तो पी का भार क्या है पी और उसके तीन दोस्तों का औसत भार दिया है 55 किलोग्राम यहाँ पर P और उसके 3 दोस्त कुल 4 व्यक्ति हैं तो 4 व्यक्तियों के भार का योग निकाल लेंगे 55 में गुणा करतेंगे 4 का तो 4 व्यक्तियों का खुल भार हो जाएगा 220 यदि P अपने 3 दोस्तों के औसत भार से 4 kg अधिक है माल लेंगे P के 3 दोस्तों के औसत भार X है 3 दोस्तों के भार का योग निकाल लेंगे 3X और P अपने 3 दोस्तों के औसत भार से 4 kg अधिक है तो P का भार निकाल लेंगे 3 दोस्तों का औसत भार है X और इससे 4 kg अधिक है प्लस 4 यह हो जाएगी first equation P का भार plus उसके तीन दोस्तों का भार और चारों का कुल भार है 220 P का भार है X plus 4 plus तीन दोस्तों का कुल भार है 3X equal 220 यह हो जाएगा 4X equal 220 minus 4 4X equal हो जाएगा 216 4 से divide कर देंगे इसको तो X equal हो जाएगा 54 P का भार निकालना है X की वैलू रख देंगे first equation में P equal X की वैलू है 54 plus 4 तो P का भार हो जाएगा 58 option D इसका right answer होगा question दिया है 3 व्यक्ति A, B, C का औसर 84 kg है एक अन्य व्यक्ति D समू में सामिल हो जाता है और अब औसर 87 kg हो जाता है यदि कोई अन्य व्यक्ति E जिसका भार D से 3 kg अधिक है A को प्रतिस्थापित करता है तो B, C, D और E का आसत भार 89 kg हो जाता है A का वजन kg में है A plus B plus C 3 व्यक्ति इनका आसत वजन दिया है 84 kg तो इनका कुल भार निकाल लेंगे 84 में 3 का गुणा कर देंगे तो इनका कुल भार हो जाएगा 252 यह हो जाएगी फर्स्ट एक्वेशन अन्य व्यक्ति D समू में सामिल हो जाता है तब औसत 87 kg हो जाता है A plus B plus C plus D इनका औसत वजन हो जाता है 87 kg तो इनका कुल भार निकाल लेंगे 87 में गुणा कर देंगे 4 का तो इनका कुल भार हो जाएगा 341 kg यह हो जाएगी second equation यहां से D का भार निकाल लेंगे 4 व्यक्तियों का कुल भार है 341 माइनस 3 व्यक्तियों का कुल भार है 252 तो D का भार हो जाएगा 68 kg यदि कोई अन्य व्यक्ति E जिसका भार D से 3 kg अधिक है A को प्रतिस्थापित करता है यानि व्यक्ति E एक ही जगे आ जाता है और E का भार D के भार से 3 kg अधिक है तो E का भार निकाल लेंगे D का भार है 68 kg और इससे 3 kg अधिक है तो प्लस 3 कर देंगे तो E का भार हो जाएगा 71 kg जब E A की जगे प्रत्तिस्थापित कर दिया जाता है तब B, C, D और E का आसत भार 89 kg हो जाता है B, C, D और E इनका आसत भार हो जाता है 89 kg तो इनके भार का योग निकाल लेंगे 89 में गुड़ा कर देंगे 4 का तो इनके भार का योग हो जाएगा 316 यह हो जाएगी 3rd equation यहाँ पर D और E का मान रख देंगे B, C, D का वजन है 68 kg प्लस E का वजन है 71 kg बराबर 316 B, C बराबर हो जाएगा 316 माइनस 149 B, C का वजन हो जाएगा 117 A का वजन निकालना है B और C की वैलू रख देंगे 1st equation में A, B, C, बराबर है 252 A, बराबर 252 माइनस B और C का मान है 177 तो A का भार हो जाएगा 75 kg आप्सन C इसका राइट आंसर होगा Next question देखेंगे Question है एक पुस्तकाला ध्यच्छ ने अपने पुस्तकाले के लिए 50 कहाने की पुस्तके खरीदी लेकिन उसने देखा कि वह 76 रुपए अधिक खर्च करके 14 और किताबे प्राप्त कर सकता है और पुस्तक आसत मुल्य एक रुपए कम हो जाता है उसके द्वारा खरीदी गई पुस्तक का आसत मुल्य था मान लेंगे पुस्तक का आसत मुल्य एक्स है और वो 50 कहाने की पुस्तके खरीदता है तो 50 कहानियों का मूल्य हो जाएगा 50X लेकिन उसने देखा कि वो 76 रुपए अधिक खर्च करके 14 और किताबे प्राप्त कर सकता है 50 किताबे वो खरीद रहा है 50X में प्लस अगर वो 76 रुपए अधिक खर्च करता है तो वो 14 और किताबे प्राप्त कर सकता है पहले ये 50 किताबे खरीदता है और अगर 76 रुपए और खर्च करता है तो ये 14 किताबे और खरीद सकता है और प्रति पुस्तक औसत मुल्य एक रु प्लस 76 equal यहां हो जाएगा 64, 64 का multiply कर देगे x में, तो यह हो जाएगा 64x minus 64 64x minus 50 करेंगे तो यह हो जाएगा 14x equal, 64 को इधर ले आएगे तो यह plus में हो जाएगा यह हो जाएगा 140 14 से Defright कर देगे 140 को तो x equal हो जाएगा 10 तो प्रतिक पुस्तक का उसत मुल्य हो जाएगा 10 रुपे Option A इसका राइट आंसर होगा Next question दिखेंगे Question है एक कक्षा में 100 चात्र हैं जिनमें से 70% लड़किया हैं और अन्य लड़के हैं एक परिक्षा में लड़कियों का उसत स्कोर लड़कों की तुल्ला में 20% अधिक है यदि सभी विध्यारतियों का उसत प्राप्तांक 57 हैं तो लड़कों का उसत प्राप्तांक क्या हैं कक्षा में 100 चात्र हैं जिसमें से 70% लड़किया हैं तो 100 का 70% निकाल लेंगे तो लड़कियों की संख्या हो जाएगी 70 और 100 चात्र में 70 लड़किया है तो लड़कों की संख्या हो जाएगी 30 लड़कियों का उसत स्कोर लड़कों की तुलना में 20 प्रसत अधिक है लड़कियों का उसत स्कोर लड़कों के उसत स्कोर से 20 प्रसत अधिक है तो लड़कियों का उसत स्कोर हो जाएगा 120, बटी 100, लड़कों का उसत स्कोर 0 से 0 कर जाएगा, दो का भाग दे देंगे 12 में 6, 10 में दे देंगे 5, तो यहां से लड़कियों का उसत स्कोर हो जाएगा 6X, और लड़कों का उसत स्कोर हो जाएगा 5X, सभी विध्यार्थियों क लड़कों का उसत प्राप्तांक 57 है तो लड़कों का उसत प्राप्तांक क्या है सत्ता लड़किया है और इनके उसत स्कोर है 6x प्लस 30 लड़के हैं और इनका औसत स्कोर है 5X अपॉन कक्षा में कुल 100 छात्र है बराबर इनका औसत प्राप्तां के दिया है 57 यह जाएगा 420X प्लस 150X इक्वल 5700 दोनों को एड़ कर लेंगे 570X इक्वल 5700 570 से डिवाइड कर देंगे इसको तो X इक्वल आ जाएगा 10 लड़कों का औसत प्राप्तां के निकालना है लड़कों का औसत प्राप्तां के निकालना है 5X एक्स की वैलियू रब देंगे 5 में तो लड़कों का औसत प्राप्तां को जाएगा 50 ओप्शन डी इसका राइट आंसर होगा नेक्स्ट कोईशन देखेंगे कोईशन दिया है एक परिवार का आसत मासिक खर्च पहले 3 महिनों के दौरान 10,000 अगले 4 महिनों के दौरान 12,500 और एक वर्ष के अंतिम 5 महिनों के दौरान 13,500 था यदि वर्ष के दोरान खुल बचत 32,500 रुपए थी तो परिवार की ओसत मासिक आये थी पहले तीन महिनों का खर्च दिया है 10,000 रुपए 10,000 में गुणा कर देंगे तीन का इनका योग हो जाएगा 30,000 अगली चार महिनों के दोरान इनकी खर्च का ओसत है 12,500 तो इनका योग निकाल लेंगे चार का गुणा कर देंगे 12,500 में तो इनका योग हो जाएगा 50,000 रुपए अंतिम पांच महिनों के दोरान खर्च है इनका 13,500 तो इनका योग निकाल लेंगे 5 का गुणा कर देंगे 13,500 में तो इनका योग हो जाएगा 67,500 मासिक आय का योग निकाल लेंगे पहले 3 महीने 30,000 रुपए खर्च होते हैं फिर अगली 4 महीने 50,000 रुपए खर्च होते हैं प्लेस अगले 5 महीने 67,500 रुपए खर्च होते हैं प्लेस और इनकी बज़त हो रही है 32,500 रुपए की तो एक वर्स की इनकी आय का योग हो जाएगा एक लाग असी हजार रुपे और औसत मासिक आय निकाल ली है एक वर्स की कुल आय है एक लाग असी हजार रुपे और एक वर्स में बारा माह होते हैं तो बटे बारा कर देंगे 12 का भाग देंगे 1,80,000 में तो 80 का आयका उसत हो जाएगा 15,000 रुपए Option A इसका right answer होगा Next question दिखेंगे Question दिया है A, B, C और D 4 सकारात्मक संख्याए है जैसे कि A, B का 3 बटे 4 गुना है B, C का 4 बटे 5 गुना और C, D का 3 बटे 8 गुना है यदि A के 4 गुना और D के 7 गुना का उसत 316 है तो सभी 4 संख्याओं A, B, C और D का उसत है A, B का 3 बटे 4 गुना है A बराबर हो जाएगा 3 बटे 4, B तो यहाँ से A अनपाद B निकाल लेंगे 3 अनपाद 4 B, C का 4 बटे 5 गुना है B बराबर है 4 बटे 5, C तो यहाँ से B अनपाद C निकाल लेंगे 4 अनपाद 5 C, D का 3 बटे 8 गुना है C बराबर हो जाएगा 3 बटे 8, D C और D का अनपाद निकाल लेंगे 3 अनपाद 8 4 का अनपाद निकाल लेंगे A अनपाद B, अनपाद C, अनपाद D A और B का अनपात दिया है 3 अनपात 4 B और C का अनपात है 4 अनपात 5 B का अनपात है 4 C का अनपात हो जाएगा 5 C और D का अनपात दिया है 3 अनपात 8 3 अनपात 8 जो इस्तान खाली होता है उसके बराबर में जो संख्यादी होती है उसको लिख देते हैं यहाँ पर D का इस्तान खाली है, बराबर में संख्या दी है 5, तो यहाँ पर लिख देंगे 5, यहाँ पर B का इस्तान खाली है, बराबर में संख्या दी है 3, तो B के इस्तान पर लिख देंगे 3, A का इस्तान खाली है, बराबर में संख्या है 3, तो यहाँ पर भी लिख देंग 9X 12X 15X और 40X यदि A के 4 गुना और D के 7 गुना का उसत 316 है A कमान है 9X और इसका 4 गुना है गुड़ा 4 कर देंगे प्लस D कमान है 40X और इसका 7 गुना गुड़ा 7 कर देंगे इनका उसत दिया है 316 बटे 2 कर देंगे क्योंकि 2 संक्या है बराबर हो जाएगा 316 solve कर लेंगे इसे यह हो जाएगा 36X प्लस 280X इक्वल 632 यह हो जाएगा 316X इक्वल 632 316 से डिवाइड कर देंगे इसको तो X इक्वल हो जाएगा 2 तो A, B, C और D का औसत है चारों का औसत निकालना है X की वैलू रख देंगे इनमे A की वैलू हो जाएगी 18 प्लस B की वैलू हो जाएगी 24 प्लस C की वैलू हो जाएगी 30 30 प्लस D की वैल्यू हो जाएगी 80 अपान 4 यह हो जाएगा 152 अपान 4 फोर से डिवाइड कर देंगे इसको तो चारो संख्याओं का उसत हो जाएगा 34 ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा कौश्चन है 11 संख्याओं का उसत 56 है पहली 3 संख्याओं का उसत 52 है और अगली 5 संख्याओं का उसत 60 है 9 और 10 वी संख्या 11 संख्या सी क्रमसा 3 और 1 अतिक है 9 और 11 संख्या का औसत क्या है 11 संख्याओं का औसत दिया है 56 तो 11 संख्याओं का योग निकालेंगे 11 का पुड़ा कर देंगे 56 में तो 11 संख्याओं का योग हो जाएगा 616 पहले 3 संख्याओं का औसत दिया है 52 3 संख्याओं का औसत है 52 तो 3 संख्याओं का योग निकालेंगे 3 कबुला करतेंगे 52 में तो 3 संख्याओं का योग हो जाएगा 156 और अगली 5 संख्याओं का उसत दिया है 60 5 संख्याओं का उसत है 60 5 संख्याओं का योग हो जाएगा 300 खुल 11 संख्याओं है और यहाँ पर 5 और 3 8 संख्या हैं 3 संख्या हैं सेस हैं तो सेस 3 संख्याओं का योग निकाल लेंगे 11 संख्याओं का योग है 616 माइनस 3 संख्याओं का योग है 156 प्लस 5 संख्याओं का योग है 300 तो यह हो जाएगा 616 माइनस 456 तो तीन संख्याओं का योग आ जाएगा 160 9 और 10 वी संख्या 11 संख्या से क्रमसा 3 और 1 अधिक है माल लेंगे 11 संख्या X है 9 और 10 वी संख्या 11 संख्या से क्रमसा 3 और 1 अधिक है तो 9 संख्या हो जाएगी X प्लस 3 और 10 वी संख्या हो जाएगी X प्लस 1 तीन संख्याओं का योग दिया है 160 तो तीनों का योग कर लेंगे x plus 3 plus x plus 1 plus x और इनका योग है 160 यह हुजाएगा 3x एक्वल 160 minus 4 3x एक्वल हुजाएगा 156, 3 से डिवाइड कर देंगे इसको, तो x एक्वल आजाएगा 52 तो 11 संख्या हो जाएगी 52, 9 और 11 संख्या का औसत निकालना है, 9 संख्या का मान है X plus 3, X का मान रखेंगे इसमें, तो 9 संख्या हो जाएगी 55, प्लस 11 संख्या है X, और X का मान है 52, बटे इनका औसत निकालना है, तो 2 से भाग दे देंगे, यह हो जाएगा, 107, बटे 2, 2 का भा Option A, इसका राइट आंसर होगा Next question दिखेंगे Question है, एक व्यक्ती जन्वरी में 150 ग्राम के ओसद भार के तीन पैकेज और फरवरी में 250 ग्राम के ओसद भार के 5 पैकेज प्राप्त करता है व्यक्ति दोरा दो महिनों में प्राप्ति किये गए सभी पैकेजों का ग्राम में औसत भार कितना होगा व्यक्ति जनवरी में 150 ग्राम औसत भार के 3 पैकेज प्राप्त करता है तीन पैकेजों का ओसत भार दिया है 150 ग्राम तो इनका योग कर लेंगे तीन पैकेजों के भार का योग हो जाएगा 450 ग्राम और फरवरी में 250 ग्राम ओसत भार के 5 पैकेज प्राप्त करता है 5 पैकेज प्राप्त कर रहा है और इनका ओसत भार है 250 ग्राम पांच पैकेजों का कुल भार निकाल लेंगे पांच का गुड़ां कर देंगे 250 में तो पांच पैकेजों का कुल भार हो जाएगा 1250 व्यक्ति द्वारा दो महिनों में प्राप्ति किये गए सभी पैकेजों का ग्राम में औसत भार कितना होगा तीन पैकेजों का कुल भाहर है 450 5 पैकेजों का कुल भाहर है 1250 बाटे, 3 और 5 आठ पैकेज है तो 8 से भाग दिदेंगे इसमें ये हो जाएगा 1700 बाटे 8, 8 का भाग दिदेंगे 1700 में तो सभी पैकेजों का आसद भाहर हो जाएगा 210.5 ग्राम Option B इसका right answer होगा